हेलो फ्रेंड्स वेल्कम ट्यू यू यूट्यूब चैनल ओम सथी टैरिस गार्डन फ्रेंड्स आए मैं आपके साथ अपनी वेटेवल प्लांट शेर कर रहा हूं यह देखिये फ्रेंड्स यह वेटर क्रावड है करेलेखी बेल रेखिये कितनी हरी बदी बेल है देखिये यह देख सकते हैं आप कितनी अच्छी और कितनी बड़ी बेल है फ्रेंड्स और यह मैंने इस वेक्स में लाई हुई है इस देखिये इसमें कितनी अच्छी फ्लावर्स भी आ रहे हैं काफी बड़ी और अच्छी वेल है और एक यह इस तरब भी है फ्रेंड्स देखिये फ्रेंड्स यह थोड़ी थोड़ी शूख रही है कि आप यह परानी हो चुकी है इसे फ्रेंड्स हमने फर्वारी में लगा या तक रोखिया तक रोखिया इसे फर्वारी के टाइम पर और इस मेसेज हो है दो बार करे लिए आर्वेस्ट भी कर चुके हैं और देख सकने हैं आप यह वी अमने वेक्स में लगाई लिया अब पर देखिये इसमें यह यह अपने मार्च में रोखिती और इसमें फ्रूटिंग में इस्टार्ट उचके देखिया अब देख सकते हैं और फ्रेंज इन यहां पर बहुत चूटा सा है इसका यह फ्रेंज अभी फूल खिलानी है इसका फूल हो कल खिलेगा और यहां पर फ्रेंज से देखिया आप देखिया जीक्स मैं और यह देखिया इसमाय फ्रेंज काफी अच्छी फूटिंग हो यह देखिया यह देखिया यह देखिया एकी बेले फ्रेंज भाई किनी एच्छी से पहल हुई है यह देखिए नीचे से एक ही बेल है यह की इतनी फैल रही है फ्रेंट्स वाफ ही अच्छे से फ्रेंट्स मेरे किसी बाईवेंड का यह कमेंट आया था करेंचो प्लांट पर कि इसे लीव से ग्रू कैसे था है तो मैं अभी उन्हें बता दूं कि अभी जो है प्लांट्स को बचाना इंक काफी है अभी बहुत गर्मी पढ़ रही है इसलिए और जो है कलंचो प्लांट्स अभी लीव से या कटिंग से आप ग्रो नहीं कर सकते उसे ग्रो करने का जो सी है ना वो आप जो है उमलाई में क कर सकते हैं आप से ईज़ी ग्रो हो जाएगा या फिर फरेंट्स यो प्लांट्स इसे उसे प्लांट ऑ अगर तो कbei तियार करने वहीं सब्सक्राइब सयास करने और फ्लांट्स नो बीक्राइगी और लीप से अगर आप ग्रो करते हैं तो उसमें प्लांट रेडी होने में टाइम लगया और इसके बाद फ्लॉबरिंग में भी टाइम लगेगा इसलिए मैं तो जारा तर कुटिंग से ग्रो करता हूं और फ्रेंड जैब उसका यो लीप से ग्रोइंग पीडियट सुरू हो जाया तो मैं उसके पर भी एक्सेप्ट एट वीडियो डानुगा तो फ्रेंड वीडियो चला है तो वीडियो लाइक शेर कमेंट और सब्सक्राब जारू करें थैंक्स पर वाचिन